Hello friends, programming skill develop करने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Star Pattern का ट्वेंटियथ लेक्चर और इस लेक्चर में जो पैटर्न हमको बनाना है वो आपके स्क्रीन पर है। इस पैटर्न में मिक्सिंग की गई है, यानी इसमें अल्फ़ाबेट्स भी प्रिंट हो रहे हैं और डिजिट्स भी प्रिंट हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं इस पैटर्न को। इसके पहले हम 19 और पैटर्न्स देख चुके हैं और यदि आपने अगर Star Pattern फर्स्ट नहीं देखा हो तो वो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि मैं हर बार एक ही लॉजिक से पूरे प्रोग्राम्स बना रहा हूँ, यानी शेप कोई सा भी हो, एक बेसिक कोड मैं हर बार लिखता हूँ और उसमें मामूली सा फेरबदल करके हम लोग प्रोग्राम्स बना लेते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा किसी भी पैटर्न को प्रिंट कराना। तो यदि आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ एक बार Star Pattern फर्स्ट वाला प्रोग्राम ज़रूर देख लीजिए। जो बेसिक स्केलेटन हमें प्रिंट कराना है उसके लिए और ये शेप के लिए हमें चार स्टेप करनी होती हैं। तो हर बार कोई भी शेप आए, अभी तो ये है आप घर पे कोई दूसरा शेप भी ट्राई कर रहे होंगे, तो उसके लिए तरीका ये होता है कि पहली स्टेप आप इस डायग्राम को ड्रॉ करिए, जैसे कि मैंने ये ड्रॉ किया और इस पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस आपको बनानी है। इसके बाद इसमें हम नंबरिंग करेंगे, जैसे मैं नंबरिंग कर रहा हूँ वन टू थ्री फोर, ये लाइन नंबर हो गए, रो नंबर भी बोल सकते हैं इनको। इसी तरीके से ऊपर भी नंबरिंग करता हूँ one two three four five six seven eight, यानी कि जितनी इसमें रोज हैं उतने दुगने इसमें कॉलम्स हैं। तो फोर रोज हैं और एट कॉलम्स हैं। तो अब प्रोग्राम में बेसिक स्केलेटन लिखने की बारी। यहाँ पर हमको मेन फंक्शन बनाना है। मेन फंक्शन के अंदर दो वेरिएबल्स डिक्लेयर करने हैं, आई और जे। इसके बाद हम एक फॉर लूप लगा रहे हैं जो आई की वैल्यू वन से लेकर फोर तक चल रही है। ध्यान रहे ये जो लूप हम लगा रहे हैं ये हम लगा रहे हैं बेसिकली रोज के लिए, तो चार रो हैं हमारे पास, इसलिए मैंने इसमें फोर तक चलाया। अब मैं एक और लूप लगा रहा हूं जो कॉलम्स के लिए है, तो j की वैल्यू वन से लेकर j less than equal to eight तक चलेगा और j plus plus. Okay, ये फॉर की बॉडी। अब मुझे एक कुछ इफ लिखना है, इफ के अंदर कुछ कंडीशन लिखनी है और यहाँ पर लिखना है printf। Printf में मान लीजिए मैंने अभी कुछ भी लिख दिया, स्टार लिख दिया, अभी इसको चेंज करेंगे हम, और एल्स लिख दिया printf, ठीक है, ये स्पेस। तो क्या होगा, अगर कंडीशन ट्रू होगी तो स्टार प्रिंट होगा और कंडीशन फॉल्स होगी तो स्पेस प्रिंट होगा। और जे वाला लूप एंड हो जाने के बाद हम लाइन को चेंज करा देंगे, जिससे कि बाकी अगली लाइन से प्रिंटिंग हो। ये है हमारा बेसिक स्केलेटन और इस स्केलेटन में भी ये फोर और एट तय हुआ है ये पहली स्टेप करने से। इस, इस स्टेप में क्लियर हुआ कि कितनी रो है कितने कॉलम। अब हमें स्टेप नंबर टू करनी है, जहां पे हमें कुछ प्रिंट कराना है।
या तो स्पेस प्रिंट कराना है या कुछ कैरेक्टर प्रिंट कराना है। तो अगर कैरेक्टर प्रिंट कराना है तो वो मैं इस प्रिंट एफ में लिखूंगा। अभी मैंने स्टार लिख दिया, ये एक डमी वैल्यू ताकि स्टार प्रिंट हो जाए, पर वैसे मैं यहाँ पर कुछ चेंजेस करूंगा जिससे कि ए प्रिंट हो या वन प्रिंट हो। पर यहाँ पे कंडीशन ऐसी लिखनी है जिससे कि आई और जे की पर्टिकुलर वैल्यूज के लिए ही ये ट्रू रहे जिस पर कि आप कुछ प्रिंट कराना चाहते हो, वरना स्पेस प्रिंट हो जाए। तो आई और जे की कौन सी वैल्यूज हैं जिनके लिए आप ये कंडीशन ट्रू बनाना चाहते हो? तो कंडीशन बनाने के लिए हमको स्टेप नंबर टू, थ्री और फोर करना है। तो स्टेप नंबर टू हम लोग करने वाले हैं। स्टेप नंबर टू में आई और जे की वो वैल्यूज लिखिए जिस पर आप चाहते हैं कि स्टार प्रिंट हो। तो देखिए मैंने आई की वैल्यू लिखी वन, तो जे की वैल्यू फोर और फाइव पे आप प्रिंटिंग कराना चाहते हैं। फिर आई की वैल्यू टू है तो जे की वैल्यू थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, इन पे आप कुछ प्रिंट कराना चाहते हैं। आई और जे की वैल्यूज मिलकर एक लोकेशन, एक रीजन जहां पे हम कोई कैरेक्टर प्रिंट कराते हैं उसको डिनोट करता है। तो आई की वैल्यू यदि थ्री है तो जे की किन किन वैल्यूज के लिए आपको कुछ प्रिंट कराना है अदर देन स्पेस, तो हम कहेंगे टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन। और जब आई की वैल्यू फोर है तो जे की वैल्यू होनी चाहिए one, two, three, four, five, six, seven, eight. ये है स्टेप नंबर टू। अब मुझे लिखनी है step number three. Step number three में आई और जे की वैल्यूज एक बार फिर लिखनी है, पर इस बार थोड़ा स्मार्ट तरीके से लिखना है, यानी रिलेशनल ऑपरेटर की मदद से लिखना है। जैसे आई की वैल्यू अगर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, चार है पॉसिबल वैल्यू। थ्री के लिए सोचिए, आई की वैल्यू अगर थ्री है तो जे की वैल्यू क्या होनी चाहिए? जे की वैल्यू होनी चाहिए greater than equal to two and J की value less than equal to seven. Got it? आप देख सकते हैं कि जब आई थ्री है तो जे की वैल्यू टू से सेवन तक है। इसी प्रकार से अगर आई की वैल्यू टू है तो जे की वैल्यू क्या होगी? Greater than equal to three and J की value less than equal to six. जब आई की वैल्यू फोर है तो जे की value greater than equal to one and J की value less than equal to eight. Similarly जब आई की वैल्यू वन है तो जे की value greater than equal to four and J की value less than equal to five.
तो इस तरीके से हमने स्टेप नंबर थ्री करी। अब हम करेंगे स्टेप नंबर फोर जो कि हमारी फाइनल स्टेप होगी, और इस स्टेप में हमें पता चल जाएगा कि हमें क्या इफ़ के पैरेंथेसिस में लिखना है। तो इसी को जनरलाइज करना है। जनरलाइज करने के लिए हम फिर से इसको लिखते हैं। हम लिखेंगे j greater than equal to something and j less than equal to something. अब ये समथिंग क्या होगा? ये इतना जनरलाइज होना चाहिए कि i की वैल्यू वन है तो ये फोर हो जाए, i की वैल्यू टू है तो थ्री हो जाए। तो मेरे हिसाब से ये फाइव माइनस आई लिखा जा सकता है, क्योंकि अगर i one होगा तो ये ऑटोमेटिकली फोर हो जाएगा, i to होगा मतलब लाइन नंबर टू होगी तो ये थ्री बन जाएगा, five minus two is three, तो ये चीज़ें आ जाएंगी। अब इधर क्या लिखना है, लेकिन j less than equal to कितना, तो यहाँ पे अगर हम देख रहे हैं कि फाइव सिक्स सेवन एट इस तरीके से बढ़ रहा है, तो हम लिख सकते हैं फोर प्लस आई। तो अगर फोर प्लस वन करेंगे तो फाइव आ जाएगा। देखिए तो आई की वैल्यू जैसी है, आई की वैल्यू मान लीजिए टू है तो सिक्स आना चाहिए, ये आ रहा है। ओके, तो ये जो कंडीशन हमने बना ली है यही हमको लिखनी है यहाँ पर इफ के अंदर। तो j greater than equal to five minus i and j less than equal to four plus i, ठीक है। तो ये हमने कंडीशन बना दी। अभी हमने यहाँ स्टार लिखा हुआ है तो स्टार प्रिंट होगा, लेकिन एक बार चला के देखते हैं। ये देखिए जो हम शेप हम प्रिंट करना चाह रहे हैं वो शेप हमारा प्रिंट हो चुका है। पहली लाइन में दो चीज़ें प्रिंट होनी चाहिए तो वो हो रही हैं। तो अब ये दो चीज़ें लेकिन क्या होना चाहिए, ए वन है ना। तो अब कैसा कोड लिखना है वो देखते हैं। तो यहाँ पर मैं डेफिनेटली स्टार नहीं देना चाहता, मैं यहाँ पे देता हूँ एक परसेंट सी, राइट, यहाँ परसेंट सी लिख देता हूँ। तो परसेंट सी से क्या होगा कि एक कैरेक्टर प्रिंट हो जाएगा, राइट। और वो कैरेक्टर कौन सा होगा, जो के वेरिएबल में रखा होगा। अब के एक वेरिएबल और मैं बना देता हूँ और हर लाइन के स्टार्टिंग में के की वैल्यू ए हो जानी चाहिए, हर लाइन के स्टार्टिंग में, क्योंकि इस शेप में देखिए हर लाइन में, हर लाइन की स्टार्टिंग में जो प्रिंट होगा वो ए होगा। तो जब भी आई की वैल्यू चेंज होती है मतलब लाइन चेंज होती है और लाइन चेंज होती है तो के की वैल्यू ए हो जाती है। अभी अगर मैं इसी स्टेट में इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो सभी जगह ए प्रिंट हो जाएगा, राइट। पर मुझे ऐसा नहीं करना है, मुझे इसको बढ़ाना है। हुँ? तो जब इफ में आए थे तो k की वैल्यू आपने प्रिंट करी थी, इसके बाद आपको क्या करना चाहिए, k को इंक्रीमेंट करना चाहिए, तो k की वैल्यू बढ़ती जाएगी। तो अभी क्या होगा, के की वैल्यू प्रिंट होने के बाद बढ़ भी जाएगी, तो ए के बाद बी, सी, डी, इस तरह से हर लाइन में देखिए बढ़ता जा रहा है। पर मैं ये चाहता हूं कि आधे तक बढ़े और उसके बाद जो प्रिंटिंग हो वो कुछ और हो, राइट। उसके बाद प्रिंटिंग क्या हो, उसके बाद प्रिंटिंग नंबर्स हो जाए, ये हम चाहते हैं। अब ये कैसे होगा? तो हम बेसिकली आधे के बाद नंबर चेंज करना चाहते हैं, मतलब कैरेक्टर चेंज करना चाह रहे हैं। मतलब जे की वैल्यू वन से फोर तक तो सब ठीक है, जे की वैल्यू फोर से जब आगे जाती है तो के की वैल्यू फिर चेंज हो जानी चाहिए। के की वैल्यू ए बी सी इस तरह से कैरेक्टर ना हो कि नंबर हो जाए। तो क्यों ना ऐसा करें कि जब इस लूप इफ के अंदर आते हैं और देखते हैं कि जे की वैल्यू ग्रेटर देन फोर है, मतलब ठीक है ना, जे की वैल्यू बल्कि ग्रेटर देन फोर क्यों, जे की वैल्यू इक्वल्स टू फाइव है, राइट। देखिए जे की वैल्यू फाइव है तब आपको नंबर चाहिए ना, फोर तक तो सब ठीक था। तो यदि जे की वैल्यू फाइव है तो क्या करूं, तो फिर मैं के में असाइन कर देता हूं वन, ठीक है, मैंने कैरेक्टर वन असाइन कर दिया इसमें, बस इतना ही किया और कुछ भी नहीं किया। जे की वैल्यू अगर फाइव है तो अभी मैं रन करता हूं, ये देखिए एग्जैक्टली वही जो हम लोग लाना चाह रहे हैं, यानी जे की वैल्यू जब फाइव हो तो के की वैल्यू वन हो जाए, बाकी तो हर बार उसको इंक्रीमेंट होना है तो वो तो हो ही रहा है इंक्रीमेंट। अब वन था तो वन से टू हो जाएगा, टू से थ्री हो जाएगा, ए था तो ए से बी, बी से सी, इस तरह से, और हर लाइन के स्टार्टिंग में तो वापस से ए हो ही जाता है। तो ये हमारा डिजायर्ड शेप प्रिंट हो गया। अब यदि आपको ये लॉजिक पसंद आया हो तो आप इसे Like करिए। यदि आपको लगता है इस तरह के और वीडियोस देखने में आप इंटरेस्टेड हैं तो इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिए। आप मेरी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें www.mysirg.com। इस वेबसाइट पे आपको C, C plus plus, Java, P H P, MySQL, data structure, D B M S, इन सब के वीडियो कोर्सेज मिलेंगे। ध्यान रखिए मेरे कई सारे यूट्यूब चैनल्स हैं और हो सकता है आप एक पर्टिकुलर चैनल देख रहे हो। इस वेबसाइट पे अगर आप विजिट करेंगे तो आपको सारे ही वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे और बहुत ही सिस्टमेटिक ऑर्डर में, क्योंकि हो सकता है आपको ये कन्फ्यूजन हो कि किस वीडियो के बाद कौन सा वीडियो देखना चाहिए, तो वो पूरा सीक्वेंस इस साइट पे प्रॉपरली मेंटेन्ड है। तो आप प्लीज़ इस साइट को ज़रूर विजिट करें और डेली इस साइट में एक नया वीडियो भी अपलोड होता है। जैसे कि ये वाला आप वीडियो देख रहे हैं, ये प्रोग्रामिंग स्किल डेवलप करने से रिलेटेड वीडियो है। तो इस साइट पे आपको प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज वाले वीडियोस भी मिलेंगे, जैसे कि ये वाला वीडियो है। कैंपस प्रिपरेशन से रिलेटेड भी काफ़ी सारे वीडियोस हैं और सारे के सारे वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, Hindi में है, तो हो सकता है कि ये आपके बहुत काम हो।
कई बार स्टूडेंट्स को दिक्कत जाती है इंग्लिश में, कई बार उनको फाइनेंशियल स्टेटस उनका उतना अच्छा नहीं होता कि वो कोचिंग्स ज्वाइन कर पाएँ। कई बार ऐसा भी होता है कि वो ऐसे एरिया में रह रहे हैं जहाँ पे कोचिंग्स अवेलेबल नहीं है, पढ़ाई अवेलेबल नहीं है, तो सीखने में दिक्कत जाती है। पर आज के इंटरनेट के समय में सीखना इतना मुश्किल होना नहीं चाहिए। तो मेरी कोशिश यही है कि सब लोगों तक ये नॉलेज मैं Share कर सकूं और ख़ास तौर पे जो Hindi भाषी हैं, जिन लोगों को नहीं समझ में आता है इंग्लिश में ठीक से, उन लोगों की कुछ हेल्प हो सके। तो यदि आपको लगता है कि ये वीडियो काम के हैं तो प्लीज़ आप इनको Share ज़रूर करिएगा, क्योंकि इसका कोई चार्ज मैं आपसे नहीं ले रहा हूँ, लेकिन मैं आपसे इतनी उम्मीद कर रहा हूँ कि जैसे ये आप तक पहुँचे हैं, आप भी आगे इसमें लोगों की मदद करिए और इनको Share करिए। Thank you.